तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं सिर्फ दो चीज़ों से बहुत ही मज़ेदार नाश्ता। इसके लिए हमने यहाँ पे तीन कच्चे आलू लिए हैं, इनको छीलकर अच्छे से धो लिया है। इन आलू को हमें पतले पतले स्लाइस में कट करना है। कट करने के बाद अब इन्हें हम साफ पानी से अच्छे से धो लेंगे ताकि इनका जो सारा स्टार्च है वो निकल जाए। अगर आपके पास उबले हुए आलू है तो आप उनका भी यूज़ कर सकते हैं। तो आलू को हमने अच्छे से धो लिया है। अब दो गिलास पानी रखेंगे गैस पर, उस पर कटे हुए आलू डाल देंगे। इन्हें हमें अच्छे से उबालना है। ये सिर्फ दो से तीन मिनट में पक्के तैयार हो जाएंगे। चाकू की सहायता से हम इन्हें चेक कर लेंगे तो ये अच्छे से पक्के रेडी है। इन्हें हम एक प्लेट में निकाल के थोड़ी देर ठंडा कर लेंगे और ठंडे होने के बाद एक फोर्क की हेल्प से हम इन्हें अच्छे से मैश कर लेंगे। ध्यान रखना है कि इनके अंदर कोई गुठली ना रहे। आलू को अच्छे से मैश करने के बाद इसमें हम दो चम्मच चावल का आटा डाल देंगे। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप यहाँ पे मैदे का भी यूज़ कर सकते हो। अब डाल देंगे हम यहाँ पे आधा चम्मच कच्चा जीरा, आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च और थोड़ी सी हींग डाल देंगे। और एक चम्मच हम यहाँ पे डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर देंगे। अच्छे फ्लेवर के लिए हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। इन सबको हम आलू में अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पे हमें एक अच्छा सा डो बना के तैयार करना है। हाथों को चिकना करेंगे और नींबू जितना पोर्शन ले लेंगे और इसकी हमें छोटी सी बॉल्स बना के तैयार करनी है। बहुत ही इजी है बनाना। आप यहाँ पे चाहो तो इसका चौकोर शेप भी दे सकते हो। सारे बॉल्स बन के तैयार हैं। अब चलते हैं इन्हें फ्राई करने के प्रोसेस में। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें हम अब एक एक करके बॉल डाल देंगे। तेल को पहले हमें हाई फ्लेम पर गर्म करना है और फिर बॉल डालते ही हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और जितनी कढ़ाई में आ जाए उतनी बॉल्स हम डाल देंगे। इनको हम मीडियम फ्लेम पर ही इसी तरह से उलटते पुलटते हुए अच्छे से फ्राई होने देंगे। और आलू तो हमारे पके हुए हैं, लेकिन चावल का आटा है वो कच्चा है, इसीलिए हम इसे मीडियम फ्लेम पर ही अच्छे से पकने देंगे जब तक कि इनका कलर अच्छे से गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इनका कलर चेंज हो चुका है। तो ये बन के रेडी है। इन्हें हम बाहर निकालेंगे और इसी तरह से बाकी का बचा हुआ नाश्ता भी बना के तैयार कर लेंगे। तो आपको ये देखने में तो बहुत ही टेस्टी लग रहा होगा, पर खाने में यह बहुत ही मज़ेदार है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार सा टेस्टी सा नाश्ता बन के तैयार है। इन्हें आप कभी भी बना के तैयार कर सकते हो। ये बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होते हैं और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। और इस नाश्ते को आप जब भी बनाएंगे तो आपके बच्चे इन्हें देखते ही टूट पड़ेंगे खाने के लिए। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी आज की रेसिपी? अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.